सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यू चाइनल को और बेल आइकन को दबाएए हमारी विडियो सबसे पहले देखने के लिए टीम इंडिया के मध्यक्रम के बल्ले बाजी में सबसे धना के डार बल्ले बाजु में से एक सुरेश रेना को टीम इंडिया में अपनी जगह बनाने के लिए बहुत पापड बेलने पड़े थे भले आज वह टीम इंडिया का हिस्सा नहीं है लेकिन अभी क्रिकेट के जानका लोग मानते है कि वह टीम में वापसी कर सकते है और उनमें बहुत क्रिकेट बाकी है खुद रेना अपनी वापसी को लेकर जम कर महनत कर रहे है हाला कि अभी उन्हें इसमें काम ना भी नहीं मिली हैं लेकिन उमीद है कि वह टीम इंडिया में जल्द वापसी करेंगे अभी कुछ दिन पहले हुए योयों टेस्ट में फेल रहे युवराज सिह और सुरेश रहना की वापसी पर बहुत ज्यादा अटकले लग रही थी उसी के बाद युवराज सिह ने अपनी फिटनेस पर ज्यादा ध्यान देना शुरू कर दिया है ऐसा दिखाई दे रहा है कि साउथ आफरिका और उसके बाद इंग्लेंड दौरे के लिए सुरेश रहना और युवराज सिह ग्रम कर महनत ले रहे हैं युवराज सिह अपना ज्यादा से ज्यादा वक्त व्यायान और फिटनेस पर दे रहे हैं इसी वजह से उनको टीम में जगह मिलने की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ गई है और वैसे देखा जाएं तो चौथे नंबर के लिए कोई बल्लेबाज भारतिय टीम के लिए अच्छा नहीं कर पा रहा है इस स्थिती में युवराज सीह को उस जगह पर खिलाना बहुत ही फायदे मन साबित हो सकता है और भारतिय सेलेक्शन कमेटी भारतिय टीम के लिए सारे पर्याई 2019 के विश्वकप के पहले ही आजमा कर देखना चाहेगी दोस्तों अगर आपको लगता है कि सुरेश रहना और युवराज सीह भारतिय क्रिकेट में खेलने चाहिए तो हमें कमेंट में जरूर बताए और किस नंबर पर खेलने चाहिए वह भी हमें जरूर बताएगा इसी तरह की बहतरीन खबरों के लिए हमारे चाइनल को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब कीजिए